हेलो फ्रेंड्स स्वागत हैं आपका मेरे चैनल पे प्रिया ब्यूटी एंड हेल्ट टिप्स दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप विटेमिन E का कैपसूल जो है जो मार्केट में इजिली अवेलिबल होता है वो आप अपने हेर ग्रोट के लिए इस्तेमाल कर सक का को बिटेमिन E कैपसूल आपको बड़ी आसाने से मार्केट में मिल जाती है और ये काफी कीफायती है यह चुम कैपसूल मैंने यहां पिली है वो है इवियॉन विटामिन ई कैपसूल और यह 400 है मार्केट में 200, 600, 800 की भी मिल जाती है बट आज मैं यहां पे 400 यूज कर रही हूँ चलिए शुरू करते हैं कि कैसे आप अपने विटामिन ई कैपसूल यूज कर सकते हैं और ना सिर्फ हैर गरोध के लिए बल की आप इससे इस्तेमाल कर सकते हैं अपने ड्रैस कैल्प के लिए स्प्ली एंड्स के लिए अगर बाल बहुती र autograph हो चुके हैं उसके लिए आप इस करके दिखाए हूं सो जितनी अपनी हेर की ग्रोथ एलेंथ है उसके हिसाब से आप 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 आई ले ले और अगर सपोज हेर की लें ज्याधा है तो उतने ज्यादा कैप्सूल ले ले सबसे पहले लेंगे कोकोनट ओयल दो चमच आप कोई भी कोकोनट ओयल यूज कर सकते हैं और इसमें हमें आड़ करना है एक कैप्सूल विटमिन ए की इसे आपको नीडल के मदद से प्रिक करना है और फिर इसमें डालना है अब आपको इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है देखिए ये ओयल बिलकुल तयार है अब आप इसे अपने हेर पर लगाईएगा और कम से कम एक घंटा के लिए रखेगा एक घंटे बाद माईल शेंपू से इसे वाश कर लेजेगा और कुछ ही दिनों में आपको फर्क नज़र आएगा फर्स वाश में आपके हेर बहुत ही स्मूट और शाइनी हो जाएगे क्योंकि विटमिन E इंस्टन शाइन और अच्छा लस्टर आपके बालों में लेकर आती है सो प्लीज इस रेमेडी को अपने घर में जरूर ट्राइके जीगा यह काफी किफायती है और आपके हेर्स के सभी प्रॉब्लम्स को मिटाने के लिए कारगर है क्योंकि विटमिन E हमारे हेर और स्किन दोनों के लिए लाजवाब होता है उमीड है आपको मेरा ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा अगर आपको ये पसंद आया तो प्लीज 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 मेरे वीडियो को लाइक शेयर रुक और कमेंट करना मत भुलेगा थैंक यू सो मच